गया के गुरुआ थाना में पदस्थापित पुलिस सहायक अवर निरीक्षक मणिलाल मांझी की गुंडागर्दी सामने आई है। मार्च महीने पर सादे लिबास में अपने सहयोगी के साथ सरैया टांड गांव के रहने वाले शिव कुमार पासवान ने राजदेव पासवान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। इसके बाद बिना यूनिफॉर्म पहने मणिलाल मांझी राजदेव के घर पहुंचकर परिवार वालों से गाली गलौज और मारपीट की। आरोप अनुसार अपने पति को पिटता देख छुड़ाने गई तेतरी देवी को भी मणिलाल मांझी ने नहीं छोड़ा, जिससे उनके सिर में गहरी चोट लग गई। घायल अवस्था में तेतरी देवी को मगध मेडिकल कॉलेज से अस्पताल में उचित इलाज के लिए भर्ती कराया गया, जहां लंबे इलाज के बाद भी तेतरी देवी की जून में मौत हो गई। राजदेव पासवान ने यह भी आरोप लगाया कि राहत देने के बजाय पुलिस सहायक अवर निरीक्षक मणिलाल मांझी लगातार रुपयों की मांग करता रहा था, लेकिन जितना बन पड़ा, जितने रुपए मांगे गए उतना मैं नहीं दे सका। इसके कारण बार बार मुझे और मेरे परिवार को थाना बुलाकर प्रताड़ित किया जाता रहा। रविवार सुबह करीबन 7 बजे राजदेव पासवान के बेटे आशीष कुमार जब गुरुआ थाना पर अपने केस के सिलसिले में गए थे तो वो देखे कि मणिलाल मांझी किसी और से भी रंगदारी मांग रहा था। इसके बाद आशीष ने इन लोगों का वीडियो बनाना शुरू किया। इधर वीडियो बनाते देख मांझी ने आशीष के साथ मारपीट भी की।
किया गया और SI Manilal Manjhi द्वारा मिलकर मारपीट किया गया था, जिसमें ब्रेन में इंजरी होने के कारण ब्रेन हेमरेज से डेथ हो गया 28 जून को। और अति थाना में केस नहीं ले रहे थे तो हम लोगों ने कोर्ट से केस किए। 3 बार रिमाइंडर भिजवाने के बाद भी नहीं केस ले रहे थे।
ये घटना क्या अभी 2 घंटे पहले का घटना है।
कौन मारपीट किया आपके साथ, किस लिए?
उन लोग बोला था कि हम जा रहे हैं थाना पे, और तो हम पीछे गए कि हम भी चलते हैं, क्या बात है। तो गए वहाँ तो देखे कि उन लोग तीनों था एक साथ खड़ा, तो हमको बुलाया गया, बोला कि इधर आओ। तो हम गए वहाँ पे तो वीडियो बनाने लगे, तो उन लोग हमको पकड़ के मारने लगा तीनों, और फोन भी छीन लिया मेरा।
कौन था? कौन कौन?
उसके बाद फिर विकास पासवान, मानीलाल मांझी और शिव कुमार पासवान थे।
शिव पासवान कौन है?
क्या शिव
हमरा पत्नी के सर मारपीट कर दिया, एकरे चलते हो गया सर।
सर ये ऑफ है क्या?
कौन मारपीट किया?
विकास पासवान, शिव कुमार और मानीलाल मांझी सब सिविल ड्रेस में हमको पकड़े आया था।
थोड़ा जोर से बोलिए।
सिविल ड्रेस में हमको पकड़े आया था। उस समय हम लोग पत्नी और हम दो थे घर में बैठल थे।
कौन सिविल ड्रेस में पकड़ने आए थे?
मनीलाल मांझी एगो था और दो चार आदमी और थे, और शिव कुमार पासवान, विकास पासवान था। हमको पकड़ करके ले जाने लगा। पत्नी हमको सिविल ड्रेस में देखा, उस सबके से अकबका गई। अकबका गई तो हमको मतलब पकड़ना ना जाने देने चाह रही थी। और इसी बीच में उसको बाल पकड़ कर कभी पटक देता था, कभी अथी।
किया गया और SI।